सहारा रेखिस्तान दुनिया का अच्छ से गड़ा रेखिस्तान है जहांकि बंजर, जमीन और ते जमाई इस जगा को और भी एदा खतनाक मना देती हैं आपको बताते हैं पुरे सहारा रेखिस्तान में इसी 210 इंच तक साल में बारिस होती है जो की बहुत कम है पानी और पेड़ यहां पे बहुत रेली दिखाई देते हैं ऐसे में यहां जिन्दगी का पनपना बहुत ही मिस्किल लगता है लेकिन हमें जो मिस्किल लगता है नेचर के लिए वो बहुत ही असान लगता है आज हम उस जानवर के बारे में बात करेंगे जोनी मुश्किल पर सित्खियों में भी सांस लेते हैं नमबर वन ओस्ट्रिच सहारागिस्तान में पहाज जाने वाले पच्छों की बात की जाए और इसमें ओस्ट्रिच का नाम ना है ऐसा होई नहीं सकता और श्रिच को दुनिया का इसमेर पच्छी माना आ जाता है इस पच्छी की लंबाई 2.5 मीटर से जादा होने के साथ साथ इसका वज़न 70 से 145 किलो तक हो सकता है आपको जान का हरानी होगी कि इसके अंडों की वज़न भी दो क्लियों से जादा होते हैं यह फोक्स खाने में छोटों मोटे कीड़े और साथ ही चिपकिलो कंड़े खाना पसंद करती है इतना ही नहीं यह लोमडी अपना जीवन व्यापन करने के लिए हलो के साथ साथ पेड़े को पत्यों को भी खाती है इस फिनेक्स फोक्स की लंबाई 2-3 फीट तक हो सकती है और इनका विएन 2 किलो से लेकर 12 किलो तक हो सकता है यह फिनेक्स फोक्स 32 किलोमेटर पर ती घंटा के अफ्तार से दोड़ सकती है सहारा रखिस्तान में पाई जाने वाले कैमल 10-12 फीट तक बड़े हो सकते हैं वहीं इनका विए 400 से लेके 600 किलो तक हो सकता है ये एक दिन में सुखे और तप्ती रखिस्तान में 32 किलोमेटर से भी जाज़ा चल सकते हैं इसी विए से कैमल्स को रखिस्तान का जाज भी का जाता है और इतना चलने के बाद ये जानवर बिना खाय पिये हफ्तों तक जिन्दा रह सकता है आपको जानका हराने हो कि दुनिया में जातर पाई जाना विले कच्छुए पानी का नज़िक पाई जाते हैं सारा रखिस्तान में पाई जाना विले ये कच्छुए के उम्र पचास से लेके 200 साल तक हो सकती है वहीं ये कच्छुए चास से लेके 6 तक बड़े हो सकते हैं